Hello friends, welcome to my new video. आज इस वीडियो हम दो बाइक को कंपेयर करेंगे, एक तो है TVS Apache R T R two V और एक है TVS Apache R T R four V. Two V का मतलब दो वॉल्व और फोर वी का मतलब फोर वॉल्व। तो जो पुराना वाला अपाचे आता था पहले, अभी भी आता है वो, तो उसमें दो वॉल्व दिए गए हैं और जो नया अपाचे आता है फोर वी, उसमें चार वॉल्व दिए गए हैं। तो सबसे पहले अगर मैं Apache one sixty two V की बात करूँ तो उसमें आपको one fifty nine point seven C C का इंजन मिल जाता है, जो कि आपको four stroke single cylinder air cooled के साथ में आता है। अगर मैं इंजन पावर की बात करूँ तो इसमें आपको 15.53 पी एस का पावर मिल जाता है, जो कि 8400 आरपीएम पे, और 13.9 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता है 7000 आरपीएम पे। तो यही ये जो बाइक है आपको अभी बी एस सिक्स में फ्यूल इंजेक्शन के साथ में आता है, एफ आई के साथ में आता है। और यहाँ पर आपको पाँच गियर मिल जाते हैं, मैनुअल ट्रांसमिशन मिल जाते हैं आपको पाँच, जो कि एक अप नीचे और चार ऊपर की तरफ आपका गियर लगता है। वहीं अगर मैं बोर की बात करूं तो इस बाइक के इंजन का बोर जो है वो 62 एम एम का है और स्ट्रोक की बात करूं तो 52.9 एम एम का स्ट्रोक दिया गया है, ठीक है। और यहाँ पर कंप्रेशन रेशियो की बात करूं तो nine point one S to one का कंप्रेशन रेशियो दिया गया है। और ये बाइक आपको मल्टी वेट प्लेट के साथ में आता है, क्लच की बात करूँ तो ये है आपका इस। वहीं अगर मैं TVS Apache R T R one sixty four V के बारे में बात करूं तो वहाँ पर आपको four stroke single cylinder oil cool engine के साथ में आता है। यहाँ पर जो टू बी है आपको एयर कूल्ड मिलता है, लेकिन वहीं अगर मैं बात करूँ फोर बी के बारे में तो वहाँ पर आपको ऑयल कूल्ड इंजन मिल जाता है। तो वहाँ पर अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करूँ तो यहाँ पर 159.7 सीसी का इंजन मिलता है, जो कि sixteen point zero two P S का पावर जनरेट करता है 8250 आरपीएम पे। वहीं अगर मैं टॉर्क की बात करूं तो यहाँ पर आपको 14.12 न्यूटन मीटर का टॉर्क जनरेट करता है 7250 आरपीएम पे। ये भी बाइक अभी फ्यूल इंजेक्शन के साथ में आता है और ये दो के दोनों बाइक में आपको किक नहीं मिलता है, दो के दोनों आपको सिर्फ सेल्फ स्टार्ट ही मिलता है। तो अगर मैं बात करूं ट्रांसमिशन की तो फोर बी में भी आपको फाइव गियर ट्रांसमिशन मिल जाते हैं, जो कि एक वन अप और फोर डाउन और फोर अप आपको गियर मिल जाते हैं इस कंडीशन में। और यहाँ पर भी multi weight multiple plates type का आपको क्लच मिल जाता है। और यहाँ पर अगर मैं बोर की बात करूँ किसमें, TVS Apache R T R four V के बारे में बात करूँ तो यहाँ पर बोर आपको 62 एम एम का मिल जाता है। और वहीं स्ट्रोक की बात करूँ तो 52.9 एम एम का स्ट्रोक मिल जाता है। कंप्रेसर रेशियो की बात करूँ तो यहाँ पर आपको TVS Apache R T R one sixty four V में ten point zero S to one का आपको कंप्रेशन रेशियो मिल जाता है, ठीक है। तो चलिए आगे चलते हैं।
तो वहीं अगर मैं बात करूँ फीचर और सेफ्टी के बारे में तो आपको दो के दोनों ही बाइक में एबीएस मिल जाते हैं। T V S Apache R T R one sixty two V में भी आपको सिंगल चैनल एबीएस मिलता है और वहीं पर अगर देखा जाए तो T V S Apache R T R one sixty four में भी आपको सिंगल चैनल एबीएस मिल जाता है। और स्पीडोमीटर की बात करूँ तो वन सिक्सटी टू we में आपको डिजिटल और एनालॉग दोनों मिल जाते हैं, कॉम्बिनेशन दोनों का मिल जाता है। लेकिन अगर वहीं वन सिक्सटी फोर we के बारे में बात करें, वहाँ पर आपको फुली डिजिटल स्पीडोमीटर आपको मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर दोनों में कंपेयर करें तो यहाँ पर आपको वन सिक्सटी टू we में स्पीडोमीटर आपको एनालॉग डिजिटल दोनों मिलते हैं और वहीं अगर मैं वन सिक्सटी फोर we में बात करूँ तो वहाँ पर आपको डिजिटल फुली डिजिटल आपको मिलते हैं। इन दोनों में फीचर दिए गए हैं, आप ज़ीरो टू सिक्सटी रिकॉर्ड कर सकते हैं, ज़ीरो टू हंड्रेड रिकॉर्ड कर सकते हैं और टॉप स्पीड कितना है वो ऑटोमेटिक आपका रिकॉर्ड हो जाता है। ये सारे फीचर्स उन दो के दोनों बाइक के स्पीडोमीटर आपको दिए हैं। तो वहीं अगर मैं बात करूं पास स्विच, तो पास स्विच दोनों में दिए हैं। किल स्विच आपको दो के दोनों बाइक में दिए हैं, वन सिक्सटी टू we में और वन सिक्सटी फोर we में। तो वहीं अगर पैसेंजर फुटरेस्ट भी आपको दो के दोनों में दिया हुआ है। तो चलिए आगे चलते हैं। सिक्सटी टू we में आपका जो लेंथ है वो आपको 2085 mm मिल जाता है। वहीं विड्थ की बात करूँ तो 730 mm मिल जाता है। ये जो मैं बात कर रहा हूँ, ये बात कर रहा हूँ T V S Apache one sixty two V के बारे में, ठीक है। फिर से एक बार सुन लीजिए, T V S Apache R T R one sixty two V के बारे में बात कर रहा हूँ मैं। इसका लेंथ है 2085 mm और विड्थ है इसका 730 mm और हाइट है आपको मिल जाएगा 1105 mm। फ्यूल कैपेसिटी 12 लीटर की टैंक है इसकी, आपको 12 लीटर टैंक, 12 लीटर पेट्रोल आप इसमें डलवा सकते हैं। और वहीं सैडल हाइट की बात करूं तो 790 mm का मिल जाता है। ग्राउंड क्लियरेंस 180 mm है। और वहीं अगर मैं व्हील बेस की बात करूं तो one three double zero, one thousand three hundred M M आपको व्हील बेस मिल जाता है। कर्व वेट की बात करूं तो जो T V S Apache one sixty two V है वो आपको वन फोर्टी किलोग्राम टोटल उसका वेट है, बराबर। तो लोड कैपेसिटी 130 के जी। अब वहीं अगर मैं बात करूं T V S Apache R T R one sixty four V के बारे में तो उसका लेंथ जो है 2035 mm मिल जाता है और विड्थ की बात करूं 790 mm मिल जाता है। हाइट कितना है 1050 mm आपको हाइट मिल जाती है, किसमें, वन सिक्सटी फोर we में। और वहीं मैं फ्यूल कैपेसिटी की बात करूं तो आपको 12 लीटर का टैंक मिल जाता है T V S Apache R T R one sixty two V और वन सिक्सटी फोर we दो के दोनों में सेम टू सेम 12 लीटर का आपको टैंक मिल जाता है। तो वहीं ग्राउंड क्लियरेंस की बात करूँ तो 180 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको मिल जाता है और व्हील बेस 1357 mm का व्हील बेस मिल जाता है किसमें, वन सिक्सटी फोर we में। और कर्व वेट की बात करूँ तो आपको ये, अ, T V S Apache R T R one sixty four V one forty nine kilogram का मिल जाता है। अगर कंपेयर करें 162 वी से, तो 162 वी से 9 किलोग्राम आपको ज़्यादा मिलता है देखने को 164 वी में। और वहीं अगर मैं लेंथ के बारे में कंपेयर करूं, लेंथ है आपका वो थोड़ा सा ज़्यादा है, 50 एम एम ज़्यादा है फोर वी से टू we थोड़ा 50 एम एम ज़्यादा है। और वहीं अगर मैं विड्थ की बात करूं तो 60 एम एम कम है 162 वी 164 वी से। अगर वहीं मैं सैडल हाइट की बात करूं तो 10 एम एम सैडल हाइट ज़्यादा है 164 वी 162 वी से। और वहीं अगर ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो ग्राउंड क्लियरेंस दो के दोनों का सेम टू सेम आपको मिल जाता है। व्हील बेस की बात करूं तो व्हील बेस भी आपको 57 एम एम ज़्यादा मिलता है 164 वी में। और कर्व वेट की बात करूं 9 के जी आपको ज़्यादा मिलता है 164 वी में। तो ये दोनों कंपेयर हुए। अब हम बात करते हैं हेडलाइट इलेक्ट्रिकल के बारे में। तो आपको जो है हाइलोजन विद ए एच ओ के साथ में 162 भी मिल जाता है, आपको एलईडी मिल जाता है, टेल लैंप एलईडी मिल जाता है, वहीं टर्न इंडिकेटर जो है आपको बल्ब मिल जाते हैं, एलईडी टेल लाइट भी मिल जाता है आपको। मेंटेनेंस फ्री आपको बैटरी मिल जाती है 12 वोल्ट की। और इसमें आपको low battery indicator, low fuel indicator, average fuel economy indicator और पायलट लैम्प और ये सारी चीज़ें आपको इसमें देखने को मिल जाती हैं। वहीं अगर मैं 164 वी के बारे में बात करूं तो वहाँ पर आपको सेम टू सेम एलईडी मिल जाता है, आपको हेडलाइट, हेडलाइट जो है आपका एलईडी के साथ में आता है। वहीं टू बी आपको किस में आता है, हैलोजन मिल जाता है, बराबर। एलईडी आपको मिल जाते हैं 164 वी में, और टेल लाइट और इंडिकेटर और ये सारी चीज़ें आपको एलईडी मिल जाती है। बैटरी मेंटेनेंस फ्री बैटरी इसमें मिल जाती है आपको। Low indicator, low fuel indicator, battery capacity 12 volt की है। ये सारी चीज़ें आपको इसमें भी देखने को मिल जाती हैं। तो अगर मैं टायर की बात करूं तो T V S Apache R T R one sixty two B का जो टायर है वो फ्रंट टायर 90 90 17 90 90 17 का टायर मिल जाता है। रियर वहीं 110 80 17 का टायर मिलता है और ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं। और वहीं एलॉय व्हील आपको मिलता है, फ्रंट ब्रेक डिस्क और रियर डिस्क दोनों ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। अगर आपको चाहिए आगे डिस्क चाहिए, पीछे ड्रम चाहिए वो भी मिल जाता है, या फिर दोनों डिस्क चाहिए वो भी ऑप्शन आपको अवेलेबल है। तो वहीं अगर मैं फ्रंट ब्रेक की बात करूँ तो 270 एम एम का आपको फ्रंट ब्रेक मिल जाता है और 200 एम एम का आपको रियर ब्रेक आपको मिल जाता है टू बी में। वहीं अगर मैं T V S Apache R T R one sixty four B के बारे में बात करूँ तो वहाँ पे नब्बे नब्बे सत्रह का टायर आगे का मिल जाता है और पीछे का टायर वन थर्टी से वन थर्टी सेवेंटी सत्रह मतलब एक सौ तीस सत्तर सत्रह का टायर पीछे का मिल जाता है। और वहीं ट्यूबलेस टायर मिलता है, ये भी एलॉय और डिस्क ड्रम दोनों ऑप्शन आपको मिलते हैं फोर बी में भी। अगर आपको चाहिए तो आप फ्रंट में आप डिस्क और पीछे ड्रम या फिर दोनों आप डिस्क ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताई है कि यहाँ पर सिंगल चैनल एबीएस दो के दोनों में मिल जाते हैं। और वहीं अगर फ्रंट डिस्क के डायमीटर की बात करूँ 270 एम एम का आपको फ्रंट डिस्क मिल जाता है, वहीं 200 एम एम का आपको रियर डिस्क मिल जाता है।
तो ये थे स्पेसिफिकेशन के बारे में। अब मैं बात करता हूँ कि इसमें आपको कौन सा लेना चाहिए। <coughs> देखिए, ये जो जितनी भी सारी चीज़ें मैं बताने वाला हूँ अभी, ये मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ। तो ये जो मैंने फील किया है दोनों बाइक चलाकर, वो चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पर जो TVS Apache 162 V है, वो अगर देखा जाए तो मुझे पर्सनली मुझे 164 वी से ज़्यादा अच्छा लगता है। लुक वाइज मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन अगर फीचर वाइज देखेंगे तो आपको TVS Apache 164 V में फीचर्स थोड़ा ज़्यादा मिलते हैं। उसमें डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर आपको मिल जाते हैं और यहाँ पर टू बी में आपको डिजिटल प्लस एनालॉग मिल जाता है। और अगर मैं पिकअप की बात करूँ तो पिकअप भाई देखो, मैं आपको बोल रहा हूँ पिकअप मुझे 162 वी में थोड़ा ज़्यादा लगा है 164 वी से। और जो आ, हाँ ये बोल सकते हैं कि 162 वी में आपको वाइब्रेशन मिल जाता है, जो कि 164 वी में भी वाइब्रेशन मिलता है, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं मिलता जितना कि 164 वी में आपको मिलता है। और माइलेज की बात करें तो माइलेज अप्रॉक्स वही आपको सेम टू सेम मिल जाएगा। लगभग एक दो किलोमीटर का फ़र्क होगा, ज़्यादा कुछ नहीं है, क्योंकि 164 वी में आपको पावर थोड़ा ज़्यादा मिलता है और 162 वी में आपको थोड़ा पावर कम मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ें, अगर मैं बात करूँ टायर, आपको मैंने बता ही दिया कि 164 वी में थोड़ा पीछे का मोटा टायर मिलता है और 162 वी में आपको थोड़ा पतला टायर मिल जाता है। तो ये भी थोड़ा डिफरेंस आप बोल सकते हैं। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कौन सा पसंद है, आपको न्यू मॉडल पसंद है या फिर आपको ओल्ड मॉडल पसंद है, जो आपको पसंद है वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। अगर मुझे लेना है तो मैं ओवरऑल अगर देखा जाए तो मैं 164 वी की तरफ जाऊंगा, क्योंकि उसमें फीचर्स ज़्यादा हैं और लेटेस्ट मॉडल है, तो मैं उसकी तरफ जाऊंगा, क्योंकि 162 वी जो है वो थोड़ा ओल्ड मॉडल है। हालांकि कंपनी अपडेट करती आई है टाइम टू टाइम, लेकिन मैं 164 वी की तरफ जाऊंगा। तो जो भी सारी चीज़ें थी यही, अगर आपको कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट करके आप डाउट को पूछ सकते हैं। बाकी इस video को देखने के बाद हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलती रहे। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।